बोलो श्री सतगुरु महाराज की, श्री प्राणनाथ प्यारे की। चारों तरफों हिंडोले अरस के गिरदवाए, सब हिंडोलों हक संग ये सुख अंगन समाए, ये सुख अंगन समाए। भोम नौमी गोख बैठक छजे बड़े नौमी भोम के, बहुत बड़ो विस्तार। बैठक धनी साथ की बाहर की किनार, बाहर की किनार। छज्जे बड़े नौमी भोम के। अक्षरातीत धाम धनी श्री राज्य की असीम अनुकंपा के द्वारा तारतम सागर दिव्यवाणी अंतर्गत परिक्रमा ग्रंथ के ऊपर हम चिंतन करते आ रहे हैं, जिसमें अब तक इकतीसवीं प्रकरण का 132 चौपाई तक, जहाँ तक रंगमहल का आठवीं भौम वर्णन पूरा हुआ। तो अब अभी के इस सत्र में हम 133वां चौपाई से प्रसंग को आगे चिंतन करने जा रहे हैं, जहाँ से महामती प्राणनाथ जी रंगमहल के नौवीं भौम की शोभा को प्रारंभ कर रहे हैं। तो बाकी प्रसंग तो क्रमशः प्रथम भौम से ही चलता आ रहा है। तो नौवीं भौम जिसकी विशेषता है दूरदर्शिका, अन्य संपूर्ण शोभा तो सभी भौमों में एक समान है। अब विशेषता के हिसाब से नौवीं भौम में जो दूरदर्शिका है वह 6000 मंदिर के बाहरी हार, जो नौवीं भौम के जमीन से 3 सीढ़ी ऊपर चारों तरफ से उठा है और जिसमें भीतर का दीवाल अथवा दरवाजे तो ज्यों का त्यों है, परंतु संधि दीवाल और बाहर की दीवाल न होने से वो एक मानो कि दहलान की सी शोभा बन गया है। फिर बाहरी दीवार के जगह से आगे एक मंदिर की चौड़ी छज्जा चारों तरफ बढ़ गया है और छज्जा के किनार में कमर भर ऊंचा कठेड़ा है। इसलिए यह झरोखा के नाम से वर्णन किया है, जिसे तो एक एक हांस में एक एक झरोखा, तो नौवीं भौम में किनार में 201 हांस में 201 झरोखे हैं। प्रत्येक झरोखा हांस भर का लंबा और दो दो मंदिर का चौड़ा हुआ। और दरवाज़ा का हांस में तो वो पहले से ही एक मंदिर आगे बढ़ गया है, इसीलिए उस जगह में झरोखा की चौड़ाई भी तीन मंदिर का ही होगा। बाकी सब तरफ दो मंदिर का चौड़ा। और झरोखा के किनार में जो एक मंदिर का चौड़ा छज्जा बढ़ करके दो मंदिर का चौड़ा झरोखा हुआ था ना, उसके किनार में जो कठेड़ा कहा, कठेड़ा से फिर बाहर चारों तरफ तैंतीस हाथ का चौड़ा ढालदार छज्जा फिर करके आया है। तो प्रत्येक एक हांस के एक झरोखा में मध्य में सिंहासन, फिर चारों तरफ सखियों के लिए बैठने की व्यवस्था है। तो इस शोभा को अथवा इस बैठक को, झरोखा को दूरदर्शिका के नाम से वर्णन किया है, क्योंकि यहाँ के झरोखा में अथवा बैठक में धामधनी प्रियतम श्रीराज जी महाराज जब विराजते हैं, हम सखियों को साथ में रखकर चारों तरफ की दूर दूर तक की शोभा धामधनी हमें नजरा कराते हैं। अपने अंगुली के सहारे दूर दूर तक की शोभा निशानियों को दिखा करके उसका वर्णन करते हैं, सुख प्रदान करते हैं। तो ये शोभा जो नौवीं भौम की है, ये अब चौपाई 133 से प्रारंभ हो रहा है। बाकी शोभा हम चौपाई के द्वारा ही चिंतन करेंगे। तो देखिए चौपाई को। छज्जे बड़े नौमी भौम के बहुत बड़ो विस्तार, बैठक धनी साथ की बाहर की किनार, छज्जे बड़े नौमी भोम की। छज्जा अब बढ़ गया, कितना बड़ा? बाहरी हार 6000 मंदिर के जगह तो है ही, उसके ऊपर और एक मंदिर का छज्जा बढ़ने से वह छज्जा कहिए या झरोखा कहिए, दो मंदिर का चौड़ा हुआ, जो नौवीं भूमि की जमीन से 3 सीढ़ी ऊंचा कहा। बहुत बड़ो विस्तार, तो बहुत बड़ा विस्तार है। जैसे कि कहा ना, प्रत्येक एक छज्जा अथवा झरोखा एक हांस भर का लंबा और दो दो मंदिर का चौड़ा है, जहाँ पर श्रीराज जी, श्यामा जी, सखियाँ एक एक छज्जा में बैठते हैं। तो ये बहुत बड़ा विस्तार बैठक है। बैठक धनी साथ को, जिस छज्जा में अथवा झरोखा में प्रियतम धाम धनी श्रीराज जी, श्यामा जी और हम सखियाँ सुंदर साथ की बैठक बैठते हैं। बाहर की किनारा, ये दूरदर्शिका की शोभा अथवा ये छज्जा कहाँ पर है? नवमी भूमि के सबसे बाहर किनार में। बाहरी हार 6000 मंदिर सहित बाहर एक मंदिर का छज्जा बढ़ करके बना है, तो बिल्कुल बाहरी किनार में यह शोभायमान है। अब यहाँ के बैठक में बैठने से यहाँ से दूर दूर तक किस तरह से धामधनी हमें दिखाते हैं, ये शोभा को बता रहे हैं। नजरों सब आवत है इन ऊपर की बैठक, देख दूर की बातें करें, रंग रस उपजावे हक। यह नौमी भौम दूरदर्शिका की बैठक में बैठने से नजरों सब आवत है, सब नजर में आता है। आगे प्राणनाथ जी खुद वर्णन करेंगे, पूर्व दिशा में बैठते समय, फिर दक्षिण दिशा के तरफ बैठते समय, फिर पश्चिम दिशा के तरफ बैठते समय, फिर उत्तर दिशा के तरफ बैठते समय, मतलब चारों दिशा में बैठने से कहाँ कहाँ क्या क्या नजर आता है, आगे चौपाई में प्राणनाथ जी खुद वर्णन करेंगे। तो यहाँ नजरों सब आवत है, तो पच्चीस करोड़ योजन दूर तक बड़ी रांग तक की सारी शोभा नजर में आता है। इन ऊपर की बैठक, ये ऊपर की बैठक से, अब ऊपर कहने से रंगमहल के भोम भोम के हिसाब से देखे तो भी ये ऊपर नौवीं भोम में है, और नौवीं भोम के हिसाब से देखे तो भी नौवीं भोम की जमीन से ये तीन सीढ़ी ऊपर होने से ये ऊपर का बैठक हुआ। देख दूर की बातें करें, यहाँ के बैठक में बैठ करके दूर दूर तक की बातें करते हैं, उस शोभा को वर्णन करते हैं। और रंग रस उपजावे हक्क, हक्क प्रियतम धाम धनी श्रीराज जी स्वयं दूर दूर तक की शोभा को दिखा करके, समझा करके, बातें करके हम आत्माओं के हृदय के अंदर रंग रस उपजावे, आनंद और वो रस प्रेम उपजावे उत्पन्न कराते हैं प्रियतम धामधनी श्रीराज जी। जब बैठे जिन तरफ तब तितही की जुगत, बातें करे बनाए के नूरा अपने अपना इत। जब बैठे जिन तरफ, कहा ना चारों दिशा में से जिस दिशा के तरफ जब बैठते हैं, तब तितही की जुगत, उस समय में वहीं के मतलब उसी दिशा के दूर दूर तक के जुगत मतलब युक्ति शोभा वर्णन करते हैं, नजरा कराते हैं। बातें करे बनाए के, बनाए के मतलब विधिपूर्वक युक्ति से संपूर्ण शोभा को विस्तृत रूप से वर्णन करते हैं, बातें करते हैं। नूरा अपने अपना इत, ये अपने ही नूर, ये प्रकाश, और यहाँ जो सखियां हैं इत, ये भी राज्य के ही नूर का स्वरूप है। पच्चीस पक्ष परम धाम जो विस्तार हुआ है ये भी राज्य का ही नूर का ही विस्तार है। अपने ही नूरमय परम धाम को, अपने ही अंगना स्वरूप सखियों को ये बात करके दिखा करके समझाते हैं और आनंद प्रदान करते हैं। ये सब श्रीराज जी के ही नूर चेतना का विस्तार है, यत्र तत्र सर्वत्र। जब बैठे तरफ नूर की, तब तितही का विस्तार, जित सिफत जिन चीज की, तिन सुख नाही सुमार। अब देखिए ये एक सौ छत्तीस नंबर चौपाई में पूर्व दिशा के तरफ की नज़ारा बता रहे हैं। तो कहा जब बैठे तरफ नूर की, नूर की तरफ यानी कि अक्षर धाम की तरफ। तो अक्षर धाम किस दिशा में है?
अक्षरधाम पूर्व दिशा के तरफ है। तो जब बैठे तरफ नूर की, जब अक्षरधाम की तरफ यानी पूर्व दिशा की तरफ बैठते हैं, तब तित ही का विस्तार, उस समय में उसी तरह का विस्तार करके समझाते हैं। जैसे देखिए तो पूर्व तरफ देखने से क्या क्या दिखाई देता है, नौवीं भौम से ही चांदनी चौक भी दिखाई दे रहा है, सात घाट, जमुना जी, जमुना जी में पाट घाट, फिर दोनों तरफ का पुल, उधर अक्षरधाम के तरफ के सातों घाट, अक्षरधाम, फिर चारों तरफ वनों के विस्तार, और आगे देखने से जबेरों की नहर, माणिक पहाड़ के हद में बड़ोवन, मधुवन, महावन, फिर वन की नहर में चारों प्रकार के वृक्ष की शोभा, फिर छोटी रांग, बड़ी रांग, बड़ी रांग में देखे तो सर्वरस सागर, फिर उसी के दाएं बाएं यानी ईशान कोण में देखे रस सागर, अग्नि कोण में देखे ये नूर सागर, ये सारी शोभा नवमी भौम की पूर्व दिशा के छज्जा में यानी झरोखा में बैठ करके दूर दूर तक की शोभा इस तरह से देख सकते हैं। धामधनी इन सारी शोभाओं को दिखाते हुए, मीठी मीठी बातें करते हुए, समझाते हुए आत्माओं के हृदय के अंदर प्रेम बढ़ाते हैं। जीत सिफत जीन चीज की, जहाँ पर जिस चीज की शोभा है और सिफत मतलब महिमा है, तीन सुख नाही शुमार, उसकी सुख और उसकी सिफत महिमा का कोई हिसाब नहीं है, शुमार नहीं है। फिर आगे दक्षिण दिशा के तरफ का नजरा कराते हैं। जब बैठे तरफ पहाड़ की, तब वर्णन करे अति दूर, तीन भौम के सुख को सुमार नहीं जहूर। अब ये एक सौ सैंतीस नंबर चौपाई में कहा, जब बैठे तरफ पहाड़ की, जब पहाड़ के तरफ बैठते हैं तो अब पहाड़ कहने से तो परम धाम में तो दो पहाड़ है, तो कौन कौन से पहाड़? एक तो माणिक पहाड़ है और दूसरा पुखराज पहाड़ है। तो माणिक पहाड़ कहे तो दक्षिण दिशा के तरफ है, और फिर पुखराज पहाड़ कहे तो उत्तर दिशा के तरफ है। तो फिर ये पहाड़ कौन से पहाड़ की बात है? तो ये माणिक पहाड़ की बात है, ठीक है। आप बाद में कहीं अर्थ टीका को पढ़ेंगे तो आपको ये नहीं मिलेगा, पुखराज पहाड़ बताया है टीकाकार ने, ध्यान से देखिएगा। मैं इसीलिए पहले ही बोल रहा हूँ, बाद में टीका के भरोसे अर्थ खोलने लगेंगे तो फिर गुरु परंपरा चला जाएगा कहाँ। तो ये भी थोड़ा सा संकेत कर दिया। ऐसे कई जगह में अर्थ बदलता है, वो हर जगह बताया नहीं जाता है, लेकिन ये आप खुद भी समझ सकते हैं आगे कारण, इसीलिए थोड़ा संकेत कर दिया, इसी बात कोई नहीं है।
हर जगह में ऐसी गलती नहीं है, टीकाकार ने भी बहुत मेहनत किया है, फिर भी कई जगह में ऐसा होता है। तो देखिए, हाँ, पहाड़ मतलब माणिक पहाड़ की तरफ। जब बैठे तरफ पहाड़ की, यानी कि दक्षिण दिशा के तरफ, माणिक पहाड़ के तरफ जब बैठ करके देखेंगे, तब वर्णन करे दूर, तब उसी तरफ के दूर दूर तक की शोभा को वर्णन करके समझाते हैं। तो नजदीक से दूर तक सारा देखे तो दक्षिण की तरफ क्या क्या नजर आता है? बड़ पीपल की चौकी, फिर सामान्य में बड़ों वन के पांच हार वृक्ष भी दिखाई देगा, फिर कुंजनी कुंज वन, हाउज कौसर तालाब, फिर आगे चौबीस सांस का महल, फिर आगे जबीरों की नहर, माणिक पहाड़, बन की नहर, फिर छोटी रांग बड़ी रांग में नीर सागर, ये सारी शोभा दक्षिण की तरफ यानी कि माणिक पहाड़ की दिशा की तरफ दिखाई दे रहा है। तीन भौम के सुख को, उस परमधाम के भौम, परमधाम की सुख को सुमार नहीं जहुरा, वहाँ का जो प्रकाश है, सुख है, उसका कोई हिसाब नहीं है। अब फिर आगे चलते हैं वहां से पश्चिम दिशा के तरफ। जब बैठे तरफ दरियाब की, घृत दूध दधि असल, कायम सुख कायम भौम के आवे न माहे अकल। पश्चिम दिशा के तरफ जाकर के देखने से यहाँ तीन सागरों के नाम लिए। अब सीधा पश्चिम दिशा में तो एक सागर, कौन सा सागर है सीधा पश्चिम में? दधी सागर, वो तो है ही। और थोड़ा दाएं बाएं देखने से नैऋत्य कोण में क्षीर सागर, क्षीर सागर को यहाँ दूध शब्द के द्वारा कहा। फिर बाह्य कोण में देखे तो घृत सागर है। तो क्षीर सागर, दधी सागर और घृत सागर, ये पश्चिम दिशा के तरफ बैठ करके देखने से ये तो बड़ी रांग में दिखाई दे रहा है। बाकी छोटी रांग, फिर भीतर वन की नहर, माणिक पहाड़ का हद में वन, जबीरों की नहर, और अंदर देखिए पश्चिम की चौगान, धूप दुलीचा, अन्नवन, फिर आगे फूलबाग, उसके नीचे नूरबाग तो है ही। ये सारी शोभा नौवीं भौम के पश्चिम दिशा के झरोखा में बैठने से नजर आता है, दर्शन होता है। तो इस तरह से यहाँ कहा, जब बैठे तरफ दरिया के, दरिया मतलब उधर पश्चिम दिशा के दरिया सागर की तरफ, घृत दूध दही असल तीनों सागर, कायम सुख कायम भौम के, परम धाम का जो भूमि भी कायम है, अखंड है, और वहाँ का सुख भी कायम यानी कि अखंड है। आवे न माहे अकल, वहाँ का अखंड सुख अकल में यानी कि बुद्धि में आने वाला नहीं है।
जब बैठे तरफ बड़े वन की, तब सोई सुख वर्णन, पशु पंखियों के इसक की कई विध करे रोशन। अब ये चौपाई एक सौ उनचालीस में किस दिशा की तरफ की बात हुई? जब बैठे तरफ बड़े वन की, बड़े वन की तरफ, तो बड़े वन किस दिशा में है? उत्तर दिशा के तरफ है। तो अब यहाँ से फिर आगे पहाड़ शब्द भी आएगा। तो पहले तो चौपाई को सीधा सीधा देखिए, बड़े वन की तरफ मतलब उत्तर दिशा की तरफ। जब बैठे तरफ बड़े वन की, तब सोई सुख वर्णन, उसी सुख मतलब उसी तरफ की सुख। उत्तर की तरफ देखिए क्या क्या दिखाई दे रहा है, जैसे लाल चबूतरा, फिर बड़ोवन, ताड़वन, यही बड़ोवन विस्तार होकर के बड़ोवन, मधुबन, महावन मिलकर पुखराज पर्वत को घेर रखा है। फिर आगे जबीरों की नहर, फिर माणिक पहाड़ का हद है, और बन की नहर, छोटी रांग, बड़ी रांग। बड़ी रांग में उत्तर दिशा में कौन से सागर है? मधुसागर है। ये सारी शोभा उत्तर की तरफ दिखाई दे रहा है। तो कहा जब बैठे तरफ बड़े वन की, तब सोई सुख वर्णन, वही सुख मतलब उसी तरफ की सारी शोभा और सुख को वर्णन करते हैं। पशु पंखियों के इश्क की, पशु पंखियों के इश्क, बड़े वन कहा तो वहां पर पशु पंखी है, तो पशु पंखियों के इश्क स्नेह है, उसकी कई विध करे रोशना, उस विषय में भी धामधनी कई प्रकार से वाणी के द्वारा रोशनाई करके समझाते हैं, वर्णन करते हैं। और पहाड़ जोए जीत के कई विध की महलात, ताल कुंड कई चादरे, इन जुआ कहीं न जात। अब बड़े वन से और आगे बढ़ करके पुखराज की तरफ नजरा करा रहे हैं। तो ये चौपाई नंबर एक सौ उनचालीस, एक सौ चालीस में बड़े वन और पुखराज का प्रसंग वर्णन हो रहा है, तो ये उत्तर दिशा के तरफ है। तो फिर पहले एक सौ सैंतीस नंबर चौपाई में आया हुआ पहाड़ किस दिशा के पहाड़ है? तो दक्षिण दिशा के पहाड़ है ना वो तो। तो ये भी समझने की बात है। तो देखिए एक सौ चालीस, और पहाड़ जोए जीत के, पहाड़ मतलब उत्तर दिशा के पुखराज पहाड़, और जोए जहाँ से जमुना जी प्रकट हुए हैं, कई विध की महलात। अब पुखराज पहाड़ में कई तरह की महलात है। तो पुखराज की शोभा तो पहले वर्णन होके आया है, तो यहाँ तो नौवीं भौम से नजरा करा रहे हैं। फिर वहाँ पुखराज में ही देखिए ताल, पुखराजी ताल है, फिर कुंड, अधबीच का कुंड है। अब वो कुंड में चादरें, सोर चादरें झरना के रूप में जल उतरते हुए शोभा दिखाई दे रहा है। इसीलिए ताल कुंड कई चादरें, कई चादरें मतलब सोर चादरें। ताल में तो चार चादरें में जल गिरते हैं, फिर सोर चादरे के रूप में अधबीज के कुंड में जल गिर रहा है, उतर रहा है, ये भी दर्शन हो रहा है। इन जुआ कहीं न जाता, ये शोभा को इस जुआ से कहा नहीं जा सकता है। या हौज या जोए के कई विधा देवे सुख, जब हक का आराम देव ही तब सोई करे रूह रुख। अब चारों तरफ नजरा कराने के बाद 141 नंबर चौपाई में सब तरफ विशेष मुख्य मुख्य निशानियों का नाम लिया, जैसे कि यहाँ या हौज, या तो हौज कौसर तालाब का सुख हो, या जोए के, या तो श्री जमुना जी की सुख हो, कई विधा देवी सुख, कई प्रकार से प्रियतम धाम धनी श्री राज जी हमें सुख प्रदान करते हैं, आनंद प्रदान करते हैं। तो यहाँ हौज कौसर और जमुना जी का नाम आया। ऐसे ही पूरा 25 पक्ष के अलग अलग निशानी अलग अलग स्थानों में कई तरह का सुख प्रदान करते हैं। जब हक का आराम देव ही, जब धामधनी हम आत्माओं को आराम सुख आनंद देते हैं, तब सोई करे रूह रुख, तो सोई वही आनंद में रूहें आत्माएं रुख मतलब मस्त हो जाते हैं, आनंदित हो जाते हैं। फिर आगे कहते हैं, महल मंदिर जो मध के सोहे अति रोशन, थम्बो बेल फूल पाखड़ी एक पातन होए वर्णन। अब ये 142 नंबर चौपाई में कहा महल मंदिर जो मध के। अब सीधा शब्दार्थ के हिसाब से देखते तो यहाँ क्या है, मध के मतलब मध्य के अथवा मध्य में, महल मंदिर जो, जो महल मंदिर है, सो है अति रोशन, वो अत्यंत रोशन है, अत्यंत प्रकाश युक्त है। ये तो सीधा शब्दार्थ हुआ। अब ये कहाँ के महल मंदिर की बात हो रही है, ये विचार करने की है। तो इससे दोनों जगह की महल मंदिर बराबर अर्थ में घटता है। ध्यान से देखिए, यहाँ दोनों जगह मतलब कहाँ ऊपर चल रहा है हौज जोए करके चौपाई आया 141 में, तो वो हौज में हौज कौशर, तो उस हिसाब से देखें तो महल मंदिर जो मध के मतलब हौज कौसर के मध्य में जो टापू महल है और वहाँ अंदर मंदिर है, सो है अति रोशन, अत्यंत रोशनाई है, प्रकाश युक्त है। तो हौज कौसर में मध्य में टापू महल, और साथ में इसी से दूसरा भाव ये भी देखना होगा, यहाँ मुख्य प्रसंग क्या चल रहा है। नौवीं भौम के किनार में जो छज्जा अथवा झरोखा दूरदर्शी का बैठक है, वहां बैठ करके चारों तरफ की नजारा कराए। तो अब नौवीं भौम में ही ये किनार के छज्जा के अलावा मध्य भीतर अंदर अन्य शोभा देखें तो वहां पर क्या है, कई महल यानी कि हवेलियां, मंदिर, ये सब विस्तार है ना अन्य भौम की तरह है। तो नौवीं भौम की ही शोभा को देखें तो यही शब्द महला मंदिर जो मध के, नौवीं भौम की ये किनार के मध्य भीतर तरफ जितने महल मंदिर है सो है अति रोशन, वो अत्यंत रोशनाई प्रकाश युक्त है। तो इस तरह से ये दोनों में बराबर भाव बैठ रहा है, तो इसी हिसाब से चिंतन करना होगा। फिर आगे कहते हैं थम्बों, बेल, फूल, पाखड़ी, थंब की शोभा, और उसमें अब बेली, पाखड़ी, फूल ये सब तो दीवार में, दरवाजा में, थंब में, हर जगह में ऐसी शोभा बनते ही है। एक पात न होए वर्णन, उसके एक पात का भी वर्णन नहीं हो सकता है। तो मोहला मंदिर की क्यों कहूँ और क्यों कर कहूँ दीवाल, कई लाख खिड़की हवेलियां, कई लाख पौरी पड़साल। तो जब कहा 142 के चौथे चरण में एक पात न होए वर्णन, एक पत्ता का भी वर्णन नहीं होता है, तो फिर आगे बताते हैं यहाँ, तो मोहल मंदिर की क्यों कहूँ। फिर एक पत्ता का जब वर्णन नहीं होता है तो महल मंदिर की वर्णन के विषय में मैं कैसे करूं, किस तरह से कहूं, और क्यों कर कहूं दीवाल, फिर वहां की दीवाल की शोभा को मैं किस तरह से वर्णन करूं, जबकि एक पात का भी वर्णन नहीं हो सकता है। तो तो ऐसे तो कितने सारे हैं, कई लाख खिड़कियां, हवेलियां, लाखों हवेलियां हैं, लाखों खिड़कियां हैं, उन सारी शोभा को मैं किस तरह से वर्णन करूं। और लाख पौरी पड़साल, पौरी मेहराबों को देखिए, पड़साल को देखिए, लाखों है, अनंत है, वो सबको मैं किस तरह से वर्णन करूं, जबकि एक पात का भी वर्णन नहीं हो सकता है। तो बैठ बीच नासुत के, अंग नासुती जुआन, अरस का वर्णन कीजिए सो क्यों कर होए बयान। अब देखिए समस्या, बैठ बीच नासुत के, नासुत यह धरती मृत्युलोक में बैठ करके, फिर अंग नासुती जुआन, अंग शरीर अंतस्करण, और फिर जुआन जीवा, ये सब नासुती है, मृत्युलोक का ही है।
फिर वर्णन कहाँ का करना है? अरस का वर्णन कीजिए। तो ये नासवती अंग से, नासवती जुआ से अरस परम धाम के जो सच्चिदानंदमय शोभा को वर्णन करना है, सो क्यों कर हुए बयान, किस तरह से बयान हो सकता है? इसलिए ये वर्णन करना संभव नहीं है। तो इस तरह से ये 133 नंबर चौपाई से नौवीं भौम का प्रसंग प्रारंभ हुआ। अब 144 तक हुआ ये। अब आगे 145 नंबर चौपाई से फिर दशमी भौम अथवा चांदनी की शोभा प्रारंभ हो रहा है। तो अब चिंतन को ऊपर दशमी चांदनी में ले जाना होगा। 145 नंबर चौपाई को देखें। दशमी भौम चांदनी ये शोभा है अत्यंत, कई कदेले कुर्सियां बीच शोभा लेत तखत। अब दशमी चांदनी की शोभा को देखिए तो चांदनी के मध्य भाग में चबूतरा है, फिर चबूतरा में सिंहासन और चारों तरफ कदेले कालीन बिछा हुआ है। फिर चबूतरा के बाहर देखें तो चारों कोण में जल स्तून खोल करके चेहबच्चा बना है, उसके बाहर बगीचा की शोभा है। फिर उससे भी बाहर देखें तो नीचे भोम भोम में नौ फिरावे हवेलियों के आए थे ना, तो उसके चांदनी में बगीचा के नौ फिरावे हैं। पंचमहल्लाकार बगीचा भी है, गोल बगीचा भी है और चौरस बगीचा भी है। तो ये तीनों प्रकार के बगीचों में से चौरस बगीचा में क्या है? चौरस बगीचा में फूल है और गोल बगीचा में दूब है, पंचमहल्लाकार बगीचा में फल है। तो और जहाँ नीचे दो हार थंब तीन गली यानी त्रिपोलिया आया था, उसके ऊपर मध्य में नहर दाएं बाएं रोस आया है। फिर बाहर किनार में देखें तो किनार में फिर 6000 मंदिर के बाहरी हार के सीधा ऊपर भोम भर ऊंचा दहलान है। दहलान के साथ में 201 गुर्ज भी एक भोम ऊपर गए हैं। उसके ऊपर फिर गुम्मट, दहलान के ऊपर गुमटियाँ, फिर कंगुरे कंगरी, ये सारी शोभा दशमी चांदनी में अथवा दहलान की चांदनी में दर्शन होता है। तो ये शोभा को यहाँ क्रमशः वर्णन करेंगे। तो यहाँ कहा दशमी भौम चांदनी ये शोभा है अत्यंत। दशमी भौम अथवा ये चांदनी की शोभा अत्यंत शोभायुक्त है। कई कदेले कुर्सियां चांदनी के मध्य में जो चबूतरा है ना, वो चबूतरा में कई कदेले, कदेले मतलब कालीन, कालीन मतलब कारपेट गलीचा, ऐसा अलग अलग शोभा बिछाने के वो कदेले बोलते हैं कालीन। कुर्सियां, फिर कई कुर्सियां भी है। बीच शोभा लेत तखत, ये सब के बीच में फिर प्रियतम धाम धनी श्री राज जी के तखत यानी कि सिंहासन शोभा ले रहे हैं।
कई बैठक मोहला चांदनी हक हादी इत्ता आवत, साथ सब रूहन को सुख मन चाहे देवत। कई बैठक महल चांदनी, महल यानी कि रंगमहल के चांदनी यानी कि चांदनी में कई बैठक, कई प्रकार की बैठक है। हक्का हादी इत्ता आवत, श्रीराज जी, श्यामा जी और हम सखियां इत यहाँ चांदनी में आते हैं। साथ सब रूहन को, हम सारे रूहों को, सखियों को सुख मन चाहे देवत, हम जैसे मन चाहे प्रियतम धाम धनी श्री राज जी ऐसे ही सुख प्रदान करते हैं, ऐसे ही आनंद प्रदान करते हैं। क्यों कहूँ इन सुपेती की उज्जल जोत अपार, दोषे हास चांदनी नाही रोशन नूर सुमार। अब ये चांदनी में हम कब जाते हैं? जाने के लिए तो जब चाहे, जब इच्छा करे तब जाते हैं, परंतु विशेष करके पहले रंगमहल के दस होम का वर्णन का प्रसंग आते समय वहां चौपाई आया ना, सुख चांदनी चढ़ाए के पूनम की मध्य रात। पच्चीस पक्ष परमधाम के शहर लीला के प्रसंग में भी ये पूनम तिथि के दिन रंगमहल की चांदनी में सैर के लिए जाते हैं। तो दिन के तीन बजे से बिहार के लिए जाने का समय तो है, परंतु पूनम की रात्रि मध्य बारह बजे तक धामधनी हमें यहाँ पर बिठा करके सुख प्रदान करते हैं, आनंद प्रदान करते हैं। तो ये चंद्रमा की पूर्ण प्रकाश, वैसे तो परमधाम सारा नूरमय है, प्रकाशमय है, उसमें भी अब ये रंगमहल के चांदनी में पूनम तिथि की रात्रि में तो आसमान की तरफ देखिए, नूरमय पूर्ण कला से युक्त चंद्रमा और उसकी रोशनी, तो ये सारा जो रोशनी प्रकाश जो है वो सुपेती श्वेत उज्जवल है। तो कहा क्यों कहूँ इन सुपेती की, सुपेती मतलब श्वेत उज्जवल प्रकाश, उसको मैं किस तरह से कहूँ। फिर कहते हैं उज्जवल ज्योत अपार, उज्जवल प्रकाश युक्त ज्योति अपरंपार शोभा लिए हुए हैं। दो से हासों चांदनी, दो सौ हांस और उसकी चांदनी, और दो सौ एक हांस किस अर्थ में, दो सौ हांस किस अर्थ में, ये तो जानते ही हैं आप। हिसाब के तो दो सौ ही हांस है, परंतु दरवाजे के एक हांस बढ़ने से दो सौ एक हांस हुआ है, तो यहाँ दो सौ हांस से लिया। उसके ऊपर चांदनी है, ना ही रोशन नूर सुमारा, वो चांदनी की पूरा जो रोशन है, नूर प्रकाश, वो हिसाब में नहीं है, ना ही सुमारा हिसाब में नहीं है।
ये जो गुमटियां गिरदवाए की न गिने एक अगले सौ दोए, बारह हजार गुमटियां शोभा लेता अति सोए। देखिए ये जो गुमटियां गिरदवाए की, अब ये गुमटियां गिरदवाए चारों तरफ कहाँ है? चांदनी से भी भोम भर ऊंचा दहलान है किनार में, कहा ना छह हजार मंदिर की बाहरी हार के ऊपर चांदनी से भी एक भोम ऊंचा दहलान उठा है। तो फिर दहलान के ऊपर गुमटियां हैं, एक एक दहलान के ऊपर दो दो गुमटियां, तो छह हजार दहलान के ऊपर बारह हजार गुमटियां। ये वर्णन कब हुआ था? ये तो इकतीसवां प्रकरण है। इससे पहले तीसवीं प्रकरण में बाहर से पूरा एक नजरा वर्णन किए तो चांदनी के सारे जो गुम्मट है, गुमटियां है, कंगूरे, ये सारे और उसमें लगे हुए कलश, ध्वजाएं, सारा तब भी वर्णन हुआ था। पुनः वही यहाँ चांदनी में ही पहुंच करके वो प्रसंग आ रहा है। तो दहलान के ऊपर एक एक दहलान में दो दो गुमटियां होने से बारह हजार गुमटियां हैं। फिर दो सौ एक गुर्ज के ऊपर दो सौ एक ही गुम्मट, फिर गुम्मट के ऊपर भी कलश, ध्वजा पताकाएं हैं। तो कहा ये जो गुमटियां गिरदवाए, दहलान की चांदनी में गिरदवाए, चारों तरफ गुमटियों की शोभा है। फिर गुम्मट को देखिए तो गुम्मट कितने हैं, कैसे हैं? नगीने एक अगले सौ दोए, नगीने मतलब गुर्ज, तो गुर्ज कितने हैं देखिए यहाँ कैसे हिसाब बता रहे हैं। एक अगले सौ दोए, दो सौ के आगे एक, मतलब कितना हुआ? दो सौ एक। सहज ही है लेकिन कंफ्यूज मत होना। एक अगले सौ दोए मतलब एक के आगे दो सौ, तो एक के आगे दो सौ लगाने से कितना होता है? दो सौ एक होता है, ये तो जानते ही है। तो गुर्ज दो सौ एक है। तो न गिने एक अगले सौ दोए मतलब दो सौ एक गुर्ज है। बारह हजार गुमटियां, ऊपर पहला चरण में गुमटियां कहा ना, तो फिर वो गुमटियों की संख्या तीसरे चरण में फिर खुल करके बताए। तो बारह हजार गुमटियां कहा ना, एक एक दहलान के ऊपर दो दो गुमटियां होने से छह हजार दहलान के ऊपर बारह हजार गुमटियां। शोभा लेता अति सोए, अत्यंत शोभा लिए हुए शोभायमान है। चारों तरफ हो चेहे बच्चे, अब ये किनार के दहलान के ऊपर की गुमटियां और वो गुर्ज, गुर्ज सहित ऊपर गुमट तो समझना पड़ेगा। ये शोभा बताने के बाद फिर भीतर, भीतर मतलब चांदनी में जो मध्य में चबूतरा है ना, चबूतरा के चारों कोण में चेहबच्चा है ना, जो नीचे नौ चौक के चार कोण से जल स्तून ऊपर जाकर के चांदनी में प्रकट हुआ तो वहां पर चेह बच्चा बना, वो शोभा दिखा रहे हैं। देखिए चारों तरफों चेह बच्चे, चबूतरा के चारों तरफ चार कोण में चेह बच्चे हैं। ये शोभित अति सुंदर, अत्यंत सुंदर रूप से शोभायमान है यह चेह बच्चा भी। जल गिरत फुहारे मोतियों, अब ये चेह बच्चा में मोती के सदृश फुहारे उछल करके फिर जल गिरते हैं, उतरते हैं। चारों चांदनी अंदर, चारों चेह बच्चा से चांदनी के अंदर ये मोती सदृश फुहारे उछल करके गिरते हैं। तो देखिए कितनी सुंदर शोभा को वर्णन कर रहे हैं। तो अब ये जल चेहबच्चा के रूप में चबूतरा के चारों कोण में प्रकट हुआ और यहाँ पर फौरा के रूप में जल ऊपर चढ़ करके फिर गिरते हैं। अब यही जल चांदनी के सारे बगीचा में नहरे चेहबच्चे फुहारों के रूप में परिभ्रमण करते हैं। तो वही चार कोण के चार चेहबच्चा में भी फुहारे की शोभा है। यही जल जब आगे पंचमहल्लाकार गोलाकार चौरसकार बगीचा में चारों तरफ आया हुआ नहरे चेहबच्चा में परिभ्रमण करता है तो वहां पर भी कई तरह की फुहारा छूटते हैं मोती सदृश। तो ये शोभा देखना होगा। जल गिरत फुहारे मोतियों चारों चांदनी अंदर, चांदनी के अंदर ये चारों चेहबच्चा में ऐसी शोभा है। गिरदवाए फूल चेहबच्चे ये शोभा जुदी जुगत, अंतर आंखें खोल के ये सुख देखो अतंत। गिरदवाए चारों तरफ देखिए, चार कोण में तो चेहबच्चा है, अब बाकी चारों तरफ देखने से एक चेहबच्चा से दूसरे चेहबच्चा तक लगते हुए वहीं चबूतरा के किनारे में भी बगीचा है ना, तो वहां पर भी बगीचा है। फिर बाहर के वो हवेलियों के ऊपर की बगीचा तो है ही, वही चबूतरा के ही साथ में लगते हुए चारों दिशा में बगीचा है। वो बगीचा को देखिए, गिरदवाए फूल, गिरदवाए चारों तरफ वो बगीचा में फूल है। फिर चेह बच्चे, चार कोण में ये चेह बच्चा है, बगीचा के साथ में बीच बीच में भी चेह बच्चा है। ये शोभा जुदी जुगत, ये तो अत्यंत अलग ही आनंद प्रदान करने वाले अलग ही शोभा है।
अंतर आंखें खोल के, अंतर आत्मीय नजर, हृदय की नजर को खोल करके ये सुख देखो, अत्यंत, ये अत्यंत शोभा युक्त सुख जो है, आनंद जो है, इसको अंतर आंखा खोल करके देखिए, दर्शन करिए। शोभा जल फूलन की गिरद चारों किनार, ये शोभा अत्यंत देखिए, जो कछु रूह करे विचार। शोभा जल फूलन की, अब जल की शोभा देखिए और फूलों की शोभा देखिए। कहा ना चांदनी में पूरा बगीचा है, तो वहीं चबूतरा से लगते हुए चारों तरफ के बगीचा में तो फूल है ही, तो बाहर हम बार बार कह रहे हैं चौरसाकार बगीचा, गोलाकार बगीचा, पंचमहलाकार बगीचा, जिसमें फूल है, दूब है, फल है, वहाँ के फूलों को देखिए। और इन सारे बगीचों में जल जो विस्तार हुआ है उसको देखिए। शोभा जल फूलन की गिरदा चारों किनारा, चारों तरफ गिरदा घेर करके फैल करके ये सारी शोभा विस्तार हुआ है। ये शोभा अत्यंत देखिए, ये अत्यंत शोभा से युक्त जो है इसको देखिए। जो कछु रूह करे विचार, जो अंतरात्मा से अगर विचार करेंगे तो ये सारी शोभा दिखाई देता है। इसलिए अंतरात्मा से विचार करके इस शोभा को देखिए, दर्शन करिए। बहुत बड़ी इत बैठक बीद बीध बेशुमार, रात उज्जवल अरस चांदनी, ये शोभा अरस अपार। अब ये चांदनी में बहुत बड़ी इत बैठक, बहुत बड़ा बैठक है। अब मध्य चबूतरा में तो बड़ा बैठक है ही, चाहे आप बगीचा में जाएंगे वहां पर भी बीच बीच में बैठक है, और बाहर किनार में जो दहलान कहा उसके ऊपर भी जाइए, वहां पर भी कई तरह की बैठक है। तो पूरा चांदनी में जहां चाहे वहां सुंदर सुंदर बैठक है, बहुत बड़ी इत बैठक। बीध बीध बेशुमार, प्रकार प्रकार के बेशुमार बैठकें शोभा है। रात उज्जवल अरस चांदनी, ये मध्य रात्रि तक चांदनी में लीला होती है ना, पूनम की रात्रि में, इसलिए रात, रात्रि के समय में उज्जवल उज्जवल प्रकाश युक्त अरस परम धाम के ये चांदनी, चांदनी में, रंगमहल के चांदनी में ये शोभा अरस अपार, ये अरस परम धाम की शोभा अपरंपार है, जिसका कोई पारवार ही नहीं है।
जब हक्का हादी बीच बैठत ले रूहे बारे हजार, नंग जवेर इन जीमी के गिरद बैठत साज सिंगार। अब ये चांदनी के मध्य चबूतरा में जो बैठक है वहाँ पर जब हक्का हादी श्री राज जी और श्यामा जी बीच बैठत, बीच में विराजते हैं, ले रूहे बारह हजार, बारह हजार सखियों को साथ में लेकर के, मतलब धामधनी बीच में विराजे हैं, चारों तरफ सखियां बैठे हुए हैं। जब इस तरह से बैठक बैठते हैं, नंग जवेर इन्हीं जीमी के, अब परम धाम की जमीन के जितने भी नंग है वहाँ चांदनी में बने हुए अलग अलग शोभा में नंग देखिए और सखियों के वस्त्राभूषणों के नंगों को देखिए। राजश्यामा जी के सिंहासन में चाहे वस्त्राभूषणों में जहाँ कहीं भी जड़े हुए वो नंग जबेरों को देखिए। इन जिमे के परम धाम की जमीन का गिरदा बैठत साज श्रृंगार, मतलब चारों तरफ घेर करके ऐसे सुंदर श्रृंगार से सुसज्जित होकर के सज करके बैठते हैं। राज श्यामा जी बीच में बैठे सिंहासन ऊपर, ये तखत हक अरस का ये सिफत करूं क्यों कर। अब ये बैठक की शोभा को और सुंदर ढंग से यहाँ चिंतन करा रहे हैं। राज श्यामा जी बीच में, बैठक के बीच में सिंहासन में राज श्यामा जी विराजे हुए हैं, बैठे सिंहासन ऊपर, सिंहासन के ऊपर। ये तखत हक्का अरस का, देखिए ये सिंहासन, जिस सिंहासन में धामधनी विराजे हुए हैं ना, ये कोई साधारण सिंहासन नहीं है। हक का प्रियतम धामधनी श्रीराज जी के अरस का परम धाम का सिंहासन है, ये तखत है। ये सिफत करो क्यों कर, ये तखत की सिफत मैं किस तरह से करूं। देखिए तो तखत की सिफत यानी कि तखत की महिमा के लिए ऐसे बोल रहे हैं, तो फिर इसी से हमें समझना चाहिए जिस तखत में विराजमान स्वरूप प्रियतम धाम धनी श्रीराज जी श्यामा जी की स्वरूप और उनकी महिमा, ये सब किस तरह से शब्द में वर्णन करूं। कबों रूहे निकट बैठे मिलावा कर, हंसी रमुजे सन्मुख पिए प्याले भर भर। कभी तो धामधनी के निकट में, नजदीक में, पास में बैठते हैं सखियां। कबों रूहे निकट, निकट मतलब नजदीक में बैठे मिलावा कर, सारे सखियां मिल करके सुंदर बैठक बना करके वहां बैठते हैं। और जब नजदीक में पास में बैठते हैं ना, हासी रमुजे सन्मुख, सन्मुख बिल्कुल आमने सामने होकर के, किसके आमने सामने? प्रियतम धाम धनी श्री राज्य के आमने सामने होकर के हासी रमुजे, रमुजे मतलब रहस्यमय बातें करके हंसी हंसते हैं, रमते हैं, आनंदित होते हैं। रमुजे मतलब रहस्यमय, रहस्यमय बातें कर करके हंसते हैं, आनंदित होते हैं। और साथ में कहा पिए प्याले भर भर, प्रियतम धाम धनी प्याला भर भर करके पिलाते हैं, इश्क का प्याला, ये आनंद रस प्रदान करते हैं। तो सखियां सब उस रस को पान करके, उस आनंद को अनुभव करके सब तृप्त हो जाते हैं। कई विध की इत बैठक जुदी जुदी जिनस, चारों तरफों अरस के देखी और पे और सरस। देखिए कई विध की इत बैठक, और कितने सारे बैठक है, कहाँ तक वर्णन करें, इसलिए कई विध की इत बैठक कहा। जुदी जुदी जिनस, अलग अलग प्रकार के बैठक है। फिर कहा चारों तरफ हो अरस के, चाहे यहाँ रंगमहल के चांदनी में देखिए, चाहे अरस के चारों तरफ जहाँ कहीं भी देखिए, जहाँ कहीं भी जाइए, कई तरह के बैठक है। देखो और पे और सरस, उसको देखते जाइए, एक से दूसरा और सरस है, यानी कि सुंदर है, आनंददायी है। उससे फिर दूसरे को देखिए, वही सरस है। इसलिए कहा देखी और पे और सरस, उसको देखने से एक से दूसरा और सरस, सुंदर है, आनंददायी है। उससे फिर और दूसरे को देखने से वो और आनंददायी है और सरस यानी कि सुंदर है। तो ऐसा सब आनंद को बढ़ाने वाले हैं, एक से बढ़कर के सुंदर है। बड़ा महल चौक चांदनी, चांद पूनम रहा छिटक, रात बीच सीर आवत जब कवों बैठे इत हक्क। बड़ा महल, अब पूरा रंग महल को देखिए कितना बड़ा है, 2000 मंदिर का लंबा चौड़ा, 6000 मंदिर के गिर्द में, जमीन से भोम भर ऊंचा चौतरा के ऊपर भी कितने भोम ऊंचाई में है ये, 9 भोम दसवीं चांदनी। तो पूरा रंग महल को एक झलक देखिए तो कितना बड़ा विशाल महल है ये। तो सारा रंग महल को बता रहे हैं बड़ा महल। और चौक चांदनी, ऐसे बहुत बड़ा महल के चांदनी, ये दशमी चांदनी, चांदनी और इसके जो चौक है ये सारी शोभा। और उस चांदनी के ऊपर देखिए चाँद पूनम रहा छिटक, पूनम के पूर्ण चंद्रमा चाँद रहा छिटक, छिटक मतलब वो प्रकाश बिखर रहा है, फैल रहा है। छिटक मतलब फैलना, बिखरना। क्या? पूनम की चंद्रमा की प्रकाश पूरा फैल रहा है, विस्तार हो रहा है। रात बीच, अब ये मध्य रात्रि के समय में, पूनम की रात्रि में शीर आवत, ये शीर मतलब रंगमहल के ये चांदनी शीर है ना, सबसे ऊँचा, तो ये रंगमहल के चांदनी में आवत मतलब आता है। और शीर आवत सीधा सीधा देखेंगे तो सखियाँ चांदनी में रहेंगे तो सखियों के सिर के ऊपर चंद्रमा का प्रकाश आ रहा है, उस अर्थ में शीर तो सीधा सखियों की शीर ये तो है ही, परंतु समग्र रंगमहल को ही देखेंगे तो ये चांदनी क्या है, रंगमहल का सबसे ऊपर का शिखर सिर है ना, तो चाहे आप सिर शब्द से सखियों के सिर के ऊपर मतलब बदन में कहिए, चाहे रंगमहल की चांदनी, सब में ये रात्रि के समय में चाँद चंद्रमा की पूर्ण प्रकाश आवत आ रहा है। जब कवों बैठे इत हक, जब कभी भी यहाँ पर आकर के धामधनी विराजते हैं, साथ में हम सखियाँ भी जब बैठते हैं तो ये सारी शोभा दर्शन होता है। अरस आए लग्या आकाशे, उठ्या जोता अपनी ले, चाँद सितारे अंबर आए मुकाबिल अरस के। देखिए तो चांदने में बैठ करके देखने से ऐसा लगता है कि आसमान ही ये अरस रंगमहल के चांदनी के बिल्कुल करीब में आ गया हो, ऐसा महसूस होता है। क्या कहा? अरस आए लग गया आकाशे, अरस रंगमहल के साथ में ही बिल्कुल पास में ही आकर के लगा हो, आकाशे मतलब आकाश। उठ्या जोत अपनी ले, अपना ज्योति अपना प्रकाश को लेकर के ये प्रकाश उठ रहा हो। अब आसमान के तरफ से भी प्रकाश आ रहा है और फिर ये चांदनी के प्रकाश भी आसमान की तरफ जा रहा है। चाँद सितारे अंबर, अंबर यानी कि आसमान में देखिए ऊपर चाँद चंद्रमा, पूनम की पूर्ण चंद्रमा, और सितारे हैं तारे, आए मुकाबिल अरस के। देखिए तो आसमान ही नहीं, अब आसमान ही नीचे उतरा जैसा हो रहा है तो वो तो चाँद सितारे तो होना ही है। तो कहा आए मुकाबिल, मुकाबिल मतलब बिल्कुल आमने सामने में, नजदीक में, पास में, अरस के रंगमहल के। तो ये रंगमहल के चांदनी में बिल्कुल पास में ही चाँद सितारे और अंबर आकाश सब आया हो, ऐसा महसूस होता है चांदनी में बैठ करके देखने से। देखिए तो कितना प्रेम है, कितना भाव है, कितना आनंद है।
तो ये शोभा को वर्णन कर रहे हैं। आत्मिक नज़र से, हृदय की नज़र से इसको देखना होगा, चिंतन करना होगा। फिर आगे कहते हैं, चारों तरफों देखिए रूहें बारह हजार, जिमी अंबर में रोशनी उठे किरणें नूर अंबार। अब चारों तरफ, चांदनी के चारों तरफ की शोभा को देखिए, रूहें बारह हजार, बारह हजार सखियां अब चारों तरफ घूम करके फिर करके यहाँ की शोभा को देखे तो उस समय में जिमी अंबर में रोशनी, अब पूरा जमीन और अंबर आसमान। अब जमीन कहने से वहीं देखेंगे तो ये दसवीं चांदनी ही जमीन है, बाकी पूरा परम धाम का जमीन तो है ही। और अंबर में रोशनी उठे किरणें नूर अंबार, अंबार मतलब वो रास भंडार, तो ये नूर का भंडार, नूर की जो राशि ये उठ रहा है। ऊपर चांदनी बैठक देखिए नूर द्वार, जोत नूर दो सन्मुख अंबर न माए झलकार। अब चांदनी में दरवाजे कहाँ है? किनार में देखिए तो जो दहलान है ना, तो दहलान है तो वो थंब और उसमें मेहराबे बने हैं। तो एक एक दहलान में देखने में आठ आठ और गिनती के छः छः दरवाजा हिसाब किया है कि नहीं? तो चारों तरफ दरवाजे देखिए, दहलान का ही दरवाजा है और बाकी जगह में भी ऐसी शोभा बना हुआ है। तो देखिए ऊपर चांदनी बैठक देखिए नूर द्वार, नूरमय द्वार दरवाजा, जोत नूर दो सन्मुख, ज्योति और नूर दोनों में आमने सामने हो रहा है, प्रकाशित हो रहा है। अंबर न माए झलकार, यह प्रकाश अंबर यानी कि आसमान में ये झझलाकार रूपेण प्रकाश न माए नहीं समाता है। अब ये चांदनी की शोभा को वर्णन किया, फिर से प्राणनाथ जी एक बार चारों तरफ की नजरा दर्शन कराते हैं। देखिए, देखो तरफ पुखराज के, या देखो तरफ ताल, या जोत माणिक देखिए, होए रही अंबर जिमी सब लाल। चांदनी के प्रकाश तो है ही, यहाँ से नजर को चारों तरफ फिरा करके देखने से चाहे तो देखो तरफ पुखराज के, उत्तर दिशा की तरफ पुखराज पर्वत की तरफ देखिए, या देखो तरफ ताल, या तो दक्षिण दिशा की तरफ हौज कौसर ताल को देखिए। फिर कहते हैं या जोत माणिक देखिए, या तो हौज कौसर ताल से भी और आगे दक्षिण की तरफ माणिक पहाड़ को देखिए और वो माणिक पहाड़ की ज्योति प्रकाश को देखिए, सब तरफ की प्रकाश। अब यहाँ पर तीन निशानी का नाम लिया, पुखराज, माणिक पहाड़ और हौज कौसर तालाब का। ऐसे ही सब तरफ की निशानी समझना होगा। अब एक चौपाई में सब निशानी का नाम समावेश करना ये तो संभव नहीं है, ये सूत्र है, इसी से विस्तार करके सब तरफ 25 पक्ष में ही देखिए तो होए रही अंबर जिमी सब लाल। आसमान और जमीन सब तरफ लाल, नूर ही नूर, प्रकाश ही प्रकाश भरा पड़ा है, ऐसा दर्शन हो रहा है। क्यों कहूँ रोशनी चांद की, क्यों कहूँ रोशनी हक, क्यों कहूँ रोशनी समूह की, जुआ रही इत थक। अब देखिए कौन सी रोशनी की बात करूं, प्राणनाथ जी कहते हैं क्यों कहूँ रोशनी चांद की, और चंद्रमा की रोशनी उस विषय में अगर मैं कहूँ तो किस तरह से कहूँ। और चंद्रमा की रोशनी तो अपनी जगह में है ही, और उससे भी रोशनी कौन सा है। क्यों कहूँ रोशनी हक का, स्वयं प्रियतम धामधनी श्री राज्य की नूर, वो रोशनी को मैं किस तरह से वर्णन करूं। और राज्य की नूर तो है, फिर बारह हजार सखियां जो समूह है ना, समूह की प्रकाश फिर अपने ही प्रकार के शोभा लिए हुए हैं, इसलिए क्यों कहूँ रोशनी समूह की। समूह मतलब बारह हजार सखियां समूह, इसकी रोशनी को मैं किस तरह से कहूँ। जुआ रही इत थक, मेरा जुआ यहीं पर थक गया, अब आगे एक शब्द भी कहना संभव नहीं है। कहे कहे जुआ एता कहे, तेज जोत रोशन नूर, सोतो इन जिमी जरे की आकाश नमाए जहूर। अब कहते कहते इतना भी जो कुछ कहा, अब ये बहुत बड़ी बात है। कहे कहे जुआ एता कहे, कहते कहते ये जुआ के बल से इतना जो कहा, लेकिन देखिए तेज जोत रोशन नूर, अब तेज कहिए, जोत कहिए, रोशन कहिए, नूर कहिए, सब प्रकाश का ही अलग अलग शब्द है। ये सब सो तो इन जिमी जरे की, ये जमीन परमधाम की जमीन की जरे एक जरा सा मानो कि बालों के कण के प्रकाश को भी अगर लें तो आकाश न माए जहुर, आसमान में नहीं समाता है। तो फिर ये सब प्रकाश, सब नूर, सब रोशनी, सब तेज मैं किस तरह से इस जुआ के द्वारा वर्णन करूं, ये संभव नहीं है। ताथे महमत कहे ए मोमिनो, क्यों कहे जुआ इन देह, रूह अल्लाह खोले अंतर, लीजो लज्जत सब एह। ताथे इसीलिए, इसीलिए मतलब किस लिए, जब एक जरा सा बालों के कण के रोशनी प्रकाश भी आसमान में नहीं समाता है, उसको शब्द में जुआन के द्वारा वर्णन करना संभव नहीं है, तो फिर कैसे करें। ताथे इसीलिए महमत कहे ए मोमिनो, महामती कहते हैं हे मोमिनो ब्रह्म सृष्टि सखियां, क्यों कहे जुआ इन देह, इस देह के जुआ से किस तरह से ये शोभा वर्णन करूं, ये वर्णन करना संभव नहीं है। आगे कहते हैं रूह अल्लाह खोले अंतर, ये परमधाम के सारे अंतर्भेद, ये रहस्य किसने खोल करके समझाया है, बताया है? रूह अल्लाह सदगुरु महाराज। पहले ही कहा था ना, अब मैं चितवनी से कहता हूं लेकिन हादी के बताए हुए निशान के आधार पर। तो यहाँ फिर सदगुरु का स्मरण कर रहे हैं। रूह अल्लाह सदगुरु स्वरूप ने ये अंतर की सारी रहस्य, ये शोभा को समझाया है, वर्णन किया है, खुलासा किया है। इसीलिए लीजो लज्जत सब यह, ये सारे परमधाम की शोभा, यहाँ की लज्जत, ये आनंद को अंतर हृदय से लीजिए, हृदय में धारण करिए और उस सुख को आनंद अनुभव करिए। तो इस तरह से ये इकतीसवां प्रकरण में एक सौ चौसठ चौपाई के द्वारा रंगमहल के प्रथम भोम से लेकर के क्रमशः दसवीं चांदनी तक की शोभा को चिंतन कराए, नजरा कराए, दर्शन कराए। तो अभी के लिए हम यही चौपाई को दोहरा करके विश्राम करते हैं, फिर अगले बैठक में बत्तीसवां प्रकरण को प्रारंभ करेंगे। ताथे महमत कहे ए मोमिनो,
ताथे महमत कहे मोमिनो,
क्यों कहे जुआ इन देह।
क्यों कहे जुबान देह।
रूह अल्लाह खोले अंतर,
रूह अल्लाह खोले अंतर,
लीजो लज्जत सब एह।
लीजो लज्जत सब एह।
लीजो लज्जत सब एह।
लीजो लज्जत सब एह।
बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की प्रणाम।